यहाँ हम अवकल समीकरण को सॉल्व करने की निरीक्षण विधि पढ़ेंगे। हमें इसको By Inspection मेथड से सॉल्व करना सीखेंगे। तो ये विधि क्या कहती है, यहाँ पे ये जो लिखा हुआ ये किसी काम का नहीं है, कहीं पे काम में नहीं आने वाला। ये जो इसका जो मीनिंग होता है वो मैं आपको डायरेक्ट समझा देता हूँ। वो इस तरह से होता है कि हम किसी का अवकलन करें, जैसे कि हमें अवकलन करना है एक्स वाई का, इसका अवकलन करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, X D Y plus Y D X, ये इसका अवकलन मिला है हमें। अब हमारे पास कोई क्वेश्चन आ जाता है, क्वेश्चन इस तरह से आता है कि हमें इंटीग्रेशन करना है। इंटीग्रेशन किसका करना है, X D Y plus Y D X, इसका इंटीग्रेशन करना है। अब हमें पता है कि ये किसका अवकलन से आया है, तो हम क्या करेंगे, इसका इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, इस तरह से एक्स वाई, क्योंकि हमें पता है कि ये ये किसका इंटीग्रेशन, ये किसका अवकलन है, इसका अवकलन है। तो हमने वापस इसको उल्टा कर दिया, इस तरह से लिख दिया। जो हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था उसके बजाय हमने क्या लिख दिया, डी एक्स वाई। डी का मतलब क्या है, अवकलन, ये और ये जो चिन्ह लगा हुआ किसका है, समाकलन का। तो यहाँ से हमें क्या क्या मिलेगा, एक्स वाई मिल गया डायरेक्ट, क्योंकि आप देख सकते हो डी हट जाएगा, क्योंकि अवकलन तो हट जाएगा समाकलन की वजह से, तो समाकलन अवकलन तो कैंसिल हो गया, हमारे पास क्या बचा, एक्स वाई। और इंटीग्रेशन करते हैं तो हमें क्या लगाएंगे, कांस्टेंट सी लगाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कितनी आसानी से इसका इंटीग्रेशन कर दिया हमने। अगर आप डायरेक्ट इसका इंटीग्रेशन करते तो आप इसका इंटीग्रेशन बिल्कुल भी नहीं कर सकते थे। क्यों नहीं कर सकते थे, क्योंकि यहाँ पे देखो y के सापेक्ष इंटीग्रेशन हो रहा है x का, तो आप कर ही नहीं सकते। यहाँ पे x के साथ, यहाँ पे y का इंटीग्रेशन हो रहा है x के सापेक्ष, तो भी आप नहीं कर सकते थे। लेकिन दोनों को एक साथ मिलाकर आपने किया तो इसका इंटीग्रेशन कर सकते हैं। क्या आएगा, एक्स वाई, इस तरह से। ये कंसेप्ट है, ये जो निरीक्षण मेथड है उसके अंदर हम ऐसा ही करेंगे, क्वेश्चन जो भी दिया होगा हम उसका उल्टा करेंगे। जो अब तक हमने अवकलन किया था, अब जो अवकलन होगा उसको इस रूप में लिखेंगे हम और फिर आगे सोल्व करेंगे। तो यहाँ पे कुछ फॉर्मूले हैं जो आपको ध्यान में रखने चाहिए, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने आपको यहाँ पे ग्यारह फॉर्मूले दिखाए हैं, टोटल बाईस है, बाईस है जिसमें से ग्यारह तो मैंने अभी आपको बता दिए, ग्यारह मैं आपको बाद में बताऊंगा। और ये सब आपको याद करना, वैसे तो मैंने तो कभी याद नहीं किए और आपको भी याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये फॉर्मूले डायरेक्ट ही है। यहाँ पे आप देख सकते हो, कभी भी आपको ऐसा कोई दिखेगा तो आप समझते हो ये किसका अवकलन से आता है, क्योंकि ये तो बहुत ईजी है, आपको पता है किसका अवकलन होता है इस तरह का, ये इसका अवकलन होता है। अब आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे देखो, ये पहला वाला, दूसरा वाला, ये और ये और ये, पांचवे को छोड़ देना। यहाँ पे देखो एक से लेकर छः तक पांचवे के अलावा सब में एक चीज़ आपको कॉमन दिख रही है, वो क्या दिख रही है, सबके अंदर x d y plus y d x दिख रहा है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो, इसमें भी आप ऊपर देख सकते हो, यहाँ पे भी देख सकते हो। यहाँ पे देखो पावर चेंज कर दी, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन है तो ऐसा ही। यहाँ पे भी आप देख सकते हो। तो इन सब में एक ही चीज़ आपको दिखाई दे रही है कि ऊपर का जो फंक्शन है वो एक जैसा दिखाई दे रहा है। और आप जानते हो जब भी प्लस आता है बीच में, ये कब आता है बीच में प्लस, ये बीच वाला प्लस कब आता है, जब दो फंक्शन गुणा में होते हैं तब उसका अवकलन करते हैं तो प्लस का आता है।
और माइनस कब आता है, जब दो फंक्शन डिवाइड में हो, जैसे कि आपको अवकलन करना है एक्स अपॉन वाई का, तो क्या आएगा, इस तरह से आएगा, यहाँ पे आएगा y d x minus x d y upon y की पावर टू। तो इसका अवकलन आपको क्या मिला ये, तो ये माइनस कब आता है, जब इस तरह से डिवाइड में होता है। और डिवाइड में कौन होता है, यहाँ पे देखो नीचे क्या आ रहा है वाई, तो यहाँ पे माइनस में किसका आ रहा है, वाई का अवकलन आ रखा है। तो इस तरह से हम ध्यान में रखते हैं कि कौन सा फॉर्मूला हमारे पास क्वेश्चन में बनने वाला है, क्योंकि इतना तो याद नहीं रख सकते हम, याद नहीं रख सकते तो हम क्या करते हैं, लॉजिक लगाते हैं, लॉजिक लगाते हैं इस तरह से। तो आपको यहाँ पे एक चीज़ समझ में आ रही होगी, इस तरह से आपको मिल जाए या इसके जैसा कोई भी फंक्शन मिल जाए जिसमें बीच में प्लस में हो, तो आप उसको डायरेक्ट इस तरह से लिख सकते हो। दूसरा तरीका क्या है, आपको इसके अंदर किसी का डिवाइड करना पड़ो, डिवाइड करने की जरूरत पड़ सकती है, इस तरह से आप देख सकते हो। मैंने यानी एन टाइम डिवाइड कर दिया। यहाँ पे देखो ये किसका फंक्शन है, ये एक्स वाई का अवकलन है, तो इसको हम डिवाइड भी कर सकते हैं। इस ये जो फंक्शन है इसको मैं एन टाइम डिवाइड कर सकता हूँ किसी से भी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक्स वाई से मैंने एन टाइम डिवाइड कर दिया, किससे, जिसका ये अवकलन होता है उससे हम डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पे देखो एन टाइम अवकलन कर तो एन टाइम कर सकते हैं, लेकिन एन का मान कभी भी वन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्योंकि जब भी वन होगा लॉग में आएगा इस तरह से। तो यहाँ पे भी आप ध्यान में रख सकते हो कि लॉग में आएगा तो ये, क्योंकि लॉग का अवकलन क्या होता है, वन अपॉन में आता है एक बार, फिर उसका अवकलन होता है। तो यहाँ पे देखो लॉग का अवकलन होगा एक्स वाई का, लॉग एक्स वाई, तो एक्स वाई एक बार नीचे आएंगे फिर एक्स वाई का अवकलन ऊपर आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ये सब याद रखने की जरूरत नहीं है। आप कुछ क्वेश्चन सोल्व करोगे, यदि आपको अवकलन करना अच्छे से आता है तो आपको एक भी फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो आपको याद रखना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये, ये फॉर्मूला नंबर पाँच और सात, ये दोनों आपको ध्यान में रखना चाहिए क्योंकि इनमें थोड़ा सा चेंज है। वैसे चेंज तो नहीं है, ये, ये तो बहुत ईजी है क्योंकि साइन इनवर्स का अवकलन आपको आता है तो ये फॉर्मूला आपके ध्यान में जरूर आएगा। और ये थोड़ा सा प्रॉब्लम करता है कभी कभार क्योंकि इसका अवकलन क्या होगा ये हम डायरेक्ट अनुमान नहीं लगा सकते हैं, इसलिए ये फॉर्मूला हमें ध्यान में रखना पड़ता है। तो ये फॉर्मूला तो आपको याद रखना है। और यहाँ पे देखो जब माइनस का होता है तो माइनस में क्या होता है, डिवाइड में आता है, ये मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये माइनस में आ रहा है तो माइनस में आ रहा है तो यहाँ पे देखो y अपॉन एक्स बन रहा है, और माइनस जिसके साथ में माइनस आता है, यहाँ पे देखो dx के साथ में माइनस आया, इसका मतलब x divide में आएगा। जब भी माइनस में आएगा, जब भी माइनस में आएगा तो नीचे कुछ ना कुछ आपको मिलेगा। यहाँ पे देखो x की पावर टू से डिवाइड हो रखा है, यहाँ पे y की पावर टू से डिवाइड हो रखा है। जब भी इस तरह से माइनस में आता है तो किसी न किसी से आपको डिवाइड हुआ मिलेगा। यहाँ पे आप देखो यहाँ पे माइनस आ रहा है तो यहाँ पे एक्स वाई से डिवाइड हो रखा है, यहाँ पे माइनस आ रहा है तो यहाँ पे भी एक्स वाई से डिवाइड हो रखा है, यानी कि कुछ ना कुछ तो आपको जरूर मिलेगा डिवाइड में। तो ये हमेशा ध्यान में रखना, कभी भी बीच में माइनस में आ जाए तो नीचे भी कुछ ना कुछ फंक्शन होना ही चाहिए। अब आप यहाँ पे देख सकते हो सब में आपको अनुमान लगाने की आवश्यकता है, लेकिन यहाँ पे देखो यहाँ पे थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम हो सकता है। तो यहाँ पे मैं पहले से आपको बता देता हूँ यहाँ पे क्या हो रहा है। यहाँ पे आपको देखो यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे माइनस है तो आपको ये तो पता चल गया कि यहाँ पे x divide में आएगा क्योंकि dx है, तो आपको ये तो पता चल गया कि एक इस तरह से बनेगा कुछ। ऊपर क्या आएगा, तो यहाँ पे ऊपर देखो दूसरा फंक्शन यहाँ पे y है, यानी कि ऊपर y आएगा। आपको ये तो पता, पता चल गया कि इसके अंदर y अपॉन एक्स बनेगा। अब y अपॉन एक्स बन रहा है और आपको इनमें से कोई भी फॉर्मूला का आइडिया नहीं आ रहा है, तब आप क्या करोगे, आप यहाँ पे y अपॉन एक्स बनाना चाहोगे। तो y अपॉन एक्स कैसे बनेगा, जब आप यहाँ से x कॉमन ले लो, तो ऊपर से भी x कॉमन ले लो, नीचे से भी x कॉमन ले लो। जैसे आप कॉमन लोगे आपको डायरेक्ट समझ में आ जाएगा कि लॉग वाला फंक्शन बन रहा है। अगर आप करके देखोगे तो समझ में आएगा, इस तो नहीं आएगा। अब हम बाकी की जो फॉर्मूले वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ग्यारह फॉर्मूले तो हमने पहले देख लिए। अब यहाँ पे आप देख सकते हो पूरे बाईस फॉर्मूले दिखा देता हूँ मैं, बारह से लेकर बाईस तक। अब इनमें आपको मैं बता देता हूँ कि कौन कौन सा फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये जो फॉर्मूला है ये वाला बीस मैं चिन्ह कर देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे देख सकते हो बीस वाला फॉर्मूला नंबर बीस और ये जो त्रिकोणमिति के, ये आपको ध्यान में रखने चाहिए। वैसे त्रिकोणमिति के फॉर्मूले आपको ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है यदि आपको अवकलन ठीक से आता है तो। यहाँ पे ये तो आपको याद रखने की जरूरत है क्योंकि इसका अवकलन क्या होगा, आप डायरेक्ट ये अनुमान नहीं लगा सकते कि इसका अवकलन ये होगा। तो ये तो फॉर्मूला बीस, फॉर्मूला नंबर बीस ये तो आपको याद रखना चाहिए। बाकी ये जो बारह, फॉर्मूला नंबर बारह, तेरह और ये इक्कीस, ये आपको याद रखने की जरूरत नहीं है यदि आपको अवकलन ठीक से आता है तो। आप क्या करोगे, यहाँ पे आपको देख से नहीं पता चल जाएगा कि y अपॉन एक्स बन रहा है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से x कॉमन लेके देखना आपको अनुमान लग जाएगा। इसी तरह से यहाँ पे यदि y कॉमन लोगे और यहाँ पे x कॉमन लोगे तो आपको अनुमान लग जाएगा कि त्रिकोणमिति का कौन सा फॉर्मूला बन रहा है। तो इस तरह से आप फॉर्मूले को ध्यान में रख सकते हो। अब हम कुछ क्वेश्चन सोल्व करेंगे जिससे आपको ये थोड़े से अच्छे से समझ में आ जाए। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक को सोल्व करेंगे, अब हम एग्जाम्पल नंबर एक को सोल्व करेंगे। तो ये है हमारे पास एग्जाम्पल नंबर वन, इसको हम यहाँ पे सोल्व करना चाहते हैं। तो इसको सोल्व करने के लिए आप देख सकते हो यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, माइनस का चिन्ह दिख रहा है। तो जब भी माइनस का चिन्ह दिखेगा तो हमें क्या होना चाहिए कि डिवाइड में कुछ ना कुछ तो आना चाहिए। लेकिन डिवाइड में क्या आएगा आप देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, डी वाई दिख रहा है। तो आपको ये तो अनुमान लगाया कि नीचे वाई, वाई होगा तो ऊपर क्या होगा, ऊपर यहाँ पे देखो ये पॉजिटिव में आ रहा है एक्स का अवकलन, तो एक्स ऊपर होगा पॉजिटिव। तो अब यहाँ से मुझे पता चल रहा है कि यदि मैं इसका अवकलन करता हूँ तो अवकलन करूँगा तो क्या होगा, मुझे ये पद मिलेगा यहाँ पर, लेकिन यहाँ पे नीचे मुझे मिलेगा इस तरह y की पावर टू। तो मुझे इसको y की पावर टू से डिवाइड कर देना चाहिए। तो मैं इसको y की पावर टू से डिवाइड करूँगा यहाँ पर, क्योंकि आप देख सकते हो ये जो फॉर्मूला होता है ये मेरे दिमाग में आया है। कैसे आया, क्योंकि यहाँ पे माइनस था और यहाँ पे y से डिवाइड हो रखा है, तो यहाँ पे y से डिवाइड करना था और यहाँ पे माइनस का चिन्ह है, तो इससे मैंने आइडेंटिटी कर ली कि मुझे y की पावर टू से इसको डिवाइड करना है। तो मैंने इसको y की पावर टू से डिवाइड कर दिया। तो डिवाइड करने के बाद देखो ये जो यहाँ पे बन रहा है ये सेम टू सेम इसी फॉर्मूला में आपको दिख रहा है। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, डी एक्स अपॉन वाई। तो मैं यहाँ पे डी एक्स अपॉन वाई में लिख देता हूँ इसको।
तो मैंने यहाँ पे लिख दिया डी एक्स अपॉन वाई। अब हमें इसका इंटीग्रेशन करना था, तो इंटीग्रेशन करने के लिए मैंने क्या किया, इंटीग्रेशन का सिंबल यहाँ पे यूज में ले लिया। अब आप देख सकते हो ये तो इंटीग्रेशन है और ये है अवकलन, तो दोनों कैंसिल हो जाएंगे। तो यहाँ पे क्या बचेगा, एक्स अपॉन वाई, तो यहाँ पे हो गया एक्स अपॉन वाई, और यहाँ पे इस तरफ मैंने एक कांस्टेंट लगा दिया सी। क्यों लगाया, क्योंकि इंटीग्रेशन है और इंटीग्रेशन को सोल्व करते हैं तो कांस्टेंट आता है, इसलिए मैंने यहाँ पे एक कांस्टेंट इसी लगा दिया। तो इस तरह से ये हो गया हमारे पास एग्जाम्पल नंबर वन का आंसर। तो Inspection By Inspection मेथड से सोल्व करना काफ़ी ईजी होता है, इसके अंदर हम बहुत जल्दी से आंसर प्राप्त कर लेते हैं। लेकिन कभी कभार यदि आपको इस तरह की टाइप बनने में नहीं आई तो फिर तो सोल्व ही नहीं होने में आता। तो ये बहुत ईजी भी है और बहुत कठिन भी है। जब इससे सोल्व होता है तो बहुत आसानी से सोल्व हो जाता है, और नहीं बनने में आए फंक्शन तो फिर तो आपको ज़्यादा कोशिश नहीं करना चाहिए।
अगर आपको हमारे वीडियो से हेल्प हो रही है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायो या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पीडीएफ नोट्स चाहिए तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो। ऐप हमारा Curiosity Foundation नाम से प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, या हमारे चैनल पे कितने जो भी वीडियो है उसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको हमारे ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ।